देखो यार, अगर आप लोग यूज़ इफेक्ट को सीखना चाहते हो ना तो ये एक परफेक्ट ट्यूटोरियल आप एक तरीके से बोल सकते हो, क्योंकि अगर आप इस वीडियो को देख लेते हो तो आपको किसी और वीडियो में जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि आपको मैं यूज़ इफेक्ट काफ़ी अच्छे तरीके से सिखाऊंगा। ठीक है, तो सबसे पहले इसका बेसिक सा सिंटैक्स देख लेते हैं कि यूज़ इफेक्ट का सिंटैक्स होता क्या है। तो पहले हम लोग लिख लेते हैं यूज़ इफेक्ट और इसे इंपोर्ट कर लेंगे। ठीक है, तो इंपोर्ट हो गया ऊपर में टॉप में। इसके बाद यहाँ पे आप जैसे फंक्शन को कॉल करते हो वैसा ही है, लेकिन इसमें क्या है कि आपको एक कॉल बैक फंक्शन पास करना पड़ता है। कॉल बैक फंक्शन मतलब एक एनोनिमस फंक्शन जो कि अंदर में ट्रिगर होगा। ठीक है, तो ये एक मैंने बना लिया। उसके बाद ये जो फंक्शन है वो आपका ऑटोमेटिक रेंडर होगा जब भी आप पेज को रिलोड करोगे या फिर कुछ भी यहाँ पे रेंडरिंग होगा, यानी जब भी कुछ यहाँ पे दोबारा से री रेंडर होगा ये फंक्शन ट्रिगर हो जाएगा। ठीक है, तो मैं इसको दिखाने के लिए आपको कंसोल डॉट लॉग करता हूँ। ठीक है, तो एक तरीके से बोल सकते हो कि ये जो यूज इफेक्ट है वो आपका ऑटोमेटिक ट्रिगर होगा। तो यहाँ पे लिखते हैं ऑटो ट्रिगर। ठीक है, तो अभी देखना, अभी मैं पेज को रिलोड करूंगा तो ये ऑटोमेटिक ट्रिगर होगा। देखो यहाँ पे हो रहा है। उसके बाद यहाँ पे प्लस माइनस का जो काउंटर मैंने पिछले वीडियो में बनवाया था यूज स्टेट के बारे में समझाते वक्त, तो उसी का मैं एग्जांपल से बता रहा हूँ। तो यहाँ पे अगर मैं प्लस पे क्लिक करूँगा तो आप देखना ये दोबारा से ट्रिगर हो रहा है। देखो प्लस पे कर रहा हूँ, बार बार ये ट्रिगर हो रहा है। ठीक है, तो इससे क्या समझ में आता है कि आपका जब भी दोबारा से री रेंडर होगा ये ऑटोमेटिक आपका चल जाएगा। लेकिन आपका कोई यूज़ केस है जहां पे आप चाहते हैं कि एक बार ही ये फंक्शन चले, यानी फर्स्ट टाइम ये फंक्शन चले, तो उस केस में आप क्या कर सकते हो, यहाँ पे आप एक ब्रैकेट डाल दो। तो ये एक एरे बोल सकते हो, एरे का स्ट्रक्चर होता है ना ऐसा, वो ऐसा ब्रैकेट डाल दोगे तो ये क्या होगा, अब एक ही बार ट्रिगर होगा। तो अगर मैं इस प्लस माइनस पे आप क्लिक करूंगा तो देखो ये अब नहीं चल रहा है। लेकिन ये क्या होगा, फर्स्ट टाइम आप जब भी पेज को रिलोड करते हो या फिर ओपन करते हो तो ये यूज इफेक्ट का फंक्शन चल पड़ेगा। ठीक है, तो अगर मैं इसे रिलोड करता हूँ देखो काम काम कर रहा है, लेकिन अगर मैं प्लस पे क्लिक कर रहा हूँ तो ये काम नहीं कर रहा है। ठीक है, तो ये ऐसा बिहेवियर हमें कब चाहिए होता है, जब हम कोई एपीआई कॉल करते हैं, क्योंकि अगर हम लोग बार बार री रेंडर होगा और उसमें एपीआई कॉल करेंगे तो सोचो कितना सारा एपीआई कॉल्स हो जाएगा और हमारा मतलब लिमिट उमिट पूरा हो जाएगा, या फिर अगर आपका एपीआई कॉस्टली है तो आपको काफ़ी ज़्यादा पैसे भरने पड़ सकते हैं। तो उस केस में आपको ऐसा तरीके से अपना एपीआई को कॉल करना है। ठीक है, तो मैं एपीआई कॉल करके भी आपको दिखाऊंगा, आपको टेंशन नहीं लेना। अब यहाँ पे ध्यान से देखो मैंने क्या किया है, यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट जो सेक्शंस होते हैं यूज़ इफेक्ट है उसके लिए यहाँ पे कमेंट डाल दिया। तो यूज़ इफेक्ट को आप तीन हिस्सों में बांट सकते हो। तो, तो पहला हिस्सा आपका वैसा फंक्शन है जो कि आपको चलवाना है। ठीक है, दूसरा हिस्सा वैसा फंक्शन है जो कि आपका क्लीन अप करेगा। क्लीन अप क्या होता है, तो बेसिकली आपका यहाँ पे कुछ लॉजिक लिखा हुआ है। ठीक है, और आपका जो कंपोनेंट है वो यूआई से हट जाता है, यानी अनमाउंट हो जाता है। तो उस केस में आप चाहते हो कि यहाँ पे जो आपने फंक्शन कुछ भी लिखा था ना उसको आप वापस से हटाना चाहते हो, यानी जो भी आपका रैम या मेमोरी से उसे हटाना चाहते हो, तो यहाँ पे आप क्लीनअप के लिए एक कोड लिखोगे और क्लीनअप करके आपका जो परफॉर्मेंस होगा वो अच्छा रहेगा, ठीक है। अगर होता क्या कि बार बार उस कंपोनेंट को आप खोलते जाते हो खोलते जाते हो और आप क्लीनअप फंक्शन वहाँ पे नहीं लगाते हो तो उस केस में आपका जो परफॉर्मेंस है वो काफ़ी घट जाता है, ठीक है। तो ज़्यादातर केस में आपको हैंडल करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, लेकिन कुछ कुछ केस में आपको जैसे टाइम आउट का जहाँ पे यूज़ करते हैं तो वहाँ पे आपको इसका यूज़ करना पड़ सकता है, क्योंकि कभी-कभी आपको वियर्ड बग्स देखने को मिलते हैं, तो उस केस में आपको क्लीनअप फंक्शन का यूज़ करना पड़ेगा। उसके बाद है एक डिपेंडेंसी एरे। तो यहाँ पे काफ़ी लोग कंफ्यूज करते हैं कि भाई ये डिपेंडेंसी एरे होता क्या। तो बेसिकली एक तरीके से आप इसे वॉचमैन बोल सकते हो, जो कि किसी पे नज़र रखे हुआ है। तो जो भी कुछ भी उसमें चेंज आता है तो जाके क्या करेगा, उसको एक्शन लेगा। तो एक्शन कैसे लेता है, जैसे मान लीजिए ये काउंट है, इसको मुझे वॉच करना है, तो मैं क्या करूँगा, ये काउंट है इसको डिपेंडेंसी एरे में लिख दूंगा, ठीक है। तो अब क्या करेगा, ये जो यूज इफेक्ट है इसे वॉच करते रहेगा और जब भी काउंट में कोई भी चेंजेस आएगा, तो मतलब उसमें कुछ भी वन टू थ्री कुछ भी होता है, तो उस केस में ये जो फंक्शन आप देख रहे हो टॉप वाला वो चल पड़ेगा। तो मैं इसको कंसोल लॉग करता हूँ दिखाने के लिए, तो मैं यहाँ पे काउंट लिखता हूँ और काउंट का वैल्यू, ठीक है। तो अभी देखो काउंट का वैल्यू क्या है, जीरो है, और मैं क्या करता हूँ इसे ट्रिगर करता हूँ। देखो प्लस करूंगा तो ये रन हो रहा है, लेकिन इसको मैंने बोल दिया कि भाई अब तुझे काउंट को वॉच नहीं करना है, तो मैं इस कोड को कमेंट कर दिया। तो अब देखना यहाँ पे काउंट का जो वैल्यू है वो ट्रिगर नहीं होगा, ठीक है। तो बेसिकली ये सब्सक्राइब कर लिया उसको कि भाई उसमें जो भी चेंजेस आएंगे मैं यहाँ पे इसके अनुसार यहाँ पे इस फंक्शन को ट्रिगर कर दूंगा। और यहाँ पे आप लोग चाहे तो चार से पांच डिपेंडेंसी मतलब वेरिएबल्स यहाँ पे डाल सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे आप डाल लो टिकट बुकिंग, ठीक है। तो मान लीजिए ये इन दोनों में से कोई भी ट्रिगर होगा तो ये वाला फंक्शन चल जाएगा, ठीक है। तो ये और केस में आपका लाई करता है, तो मतलब एक, एक भी इसमें से ट्रिगर होगा तो ये फंक्शन चल पड़ेगा। अब मैं आपको एक रियल वर्ल्ड एग्जांपल से समझाता हूँ कि useEffect hook कैसे काम करता है अगर आप लोग नेटवर्क कॉल परफॉर्म कर रहे हो, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, एक बेसिक सा यूज़ इफेक्ट यहाँ पे बना लेता हूँ। तो बेसिक सा सिंटेक्स क्या है, कॉल बैक देना है और यहाँ पे आपको एक डिपेंडेंसी एरे देना है। तो ये डिपेंडेंसी एरे अगर आप एम्प्टी छोड़ते हो तो ये जो फंक्शन है कितनी बार चलेगा, फर्स्ट टाइम चलेगा, ठीक है। इसके बाद मुझे एक नेटवर्क कॉल परफॉर्म करना है, तो मैं क्या करूँगा, इसके अंदर आ, ये फेच मेथड है उसको कॉल करूँगा और ये वेबसाइट का मैं यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है। इसके अंदर ये जो मैंने एग्जांपल है वो उठा लिया। बस यहाँ पे टेक्स्ट में अभी फ़िलहाल के लिए पोस्ट यहाँ पे फॉरवर्ड होके यहाँ पे रिस्पॉन्स मुझे देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, ये जो रिस्पॉन्स है उसे एक डेटा नाम का वेरिएबल में स्टोर कर लेता हूँ, यानी यूज स्टेट का एक और वेरिएबल बनाते हैं डेटा, और इसे सेट कर लेते हैं सेट डेटा में, ठीक है, यूज स्टेट।
ठीक है। तो अभी ये फ़िलहाल एम्प्टी है, या फिर इसमें हम लोग नल भी पास कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं सिंपल सेट कर देता हूँ, सेट डेटा, और यहाँ पे हम लोग जेसन को पास कर देते हैं, ठीक है। तो कंसोल लॉग कर लेते हैं कि भाई डेटा में डेटा आ रहा है कि नहीं, ठीक है। तो हाँ डेटा आ रहा है। तो मैं क्या करता हूँ, उसको मैप कर लेता हूँ फटाफट से। तो इस पर मैप मेथड चलाएंगे, तो लिखेंगे डेटा और मैप लिखेंगे और इसमें आइटम ले लेंगे, ठीक है। और सिंपल इसे प्री टैग में डाल देंगे और इसके ऊपर की पास कर देते हैं, नहीं तो यहाँ पे एरर थ्रो करेगा React. तो आई फ़िलहाल के लिए आई ही डाल देते हैं, ठीक है। और यहाँ पे हम लोग पास करेंगे जेसन डॉट स्ट्रिंगिफाई और इसके अंदर सिंपल आइटम को पास कर देंगे, ठीक है। तो अब हमें आउटपुट यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। देखो आउटपुट यहाँ पे अच्छा सा मिल रहा है, ठीक है। तो अगर मैं इसे रिफ्रेश करता हूँ तो हमारा सब कुछ काम कर रहा है, क्योंकि ये फर्स्ट टाइम कॉल हो रहा है। लेकिन अगर मैं यूज़र पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे देखो चेंजेस नहीं आ रहे, कमेंट्स पे क्लिक कर रहा हूँ तो चेंजेस नहीं आ रहे। हमारा यहाँ पे शायद से आ, स्टेट तो सेट हो रहा होगा। अगर मैं यहाँ पे कंसोल करूँ, कंसोल लॉग टेक्स्ट को चेक करते हैं तो ये सेट हो रहा है कि नहीं। तो अगर मैं इस पर क्लिक करूँ कमेंट्स, तो देखो कमेंट्स हो जा रहा है। उसके बाद अगर मैं यूज़र्स पे क्लिक करता हूँ तो यूज़र्स हो जा रहा है। उसके बाद यहाँ पे मैं वापस से पोस्ट कर रहा हूँ तो पोस्ट हो रहा है। लेकिन यहाँ पे जो डेटा है वो चेंज नहीं हो रहा है, क्योंकि यहाँ पे जो डिपेंडेंसी एरे है ना उसके अंदर हम लोगों ने बोला नहीं कि भाई तुझे टेक्स्ट जब चेंज होगा तो दोबारा से फेच करना है और नया टेक्स्ट का वैल्यू डाल के एपीआई कॉल परफॉर्म करना है। हम लोगों ने ऐसा बोला नहीं है। तो यहाँ पे टेक्स्ट का वैल्यू डाल देंगे तो अब इसे वॉच करते रहेगा, देखना। तो अब मैं कमेंट पे क्लिक करूँगा तो देखो यहाँ कमेंट्स आ गए। उसके बाद यूज़र्स पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे यूज़र्स आ गए, पोस्ट पे किया तो पोस्ट आ गए, ठीक है। तो अब मैं आपको एक एग्जांपल दिखाता हूँ जिससे आपको क्लीनअप कैसे होता है यूज़ इफेक्ट के अंदर वो समझ में आ जाएगा। तो बेसिकली मैंने क्या किया, एक स्टेट बनाया और इसमें मैं यहाँ पे चेक कर रहा हूँ कि अंदर का जो विड्थ कितना है। जैसे यहाँ पे जो भी विड्थ है इस टैब का, जिसे मैं बड़ा छोटा कर रहा हूँ, तो इसका विड्थ मैंने पहले तो सेट कर दिया। उसके बाद मैंने एक फंक्शन बनाया हैंडल रिसाइज, जहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ सेट विड्थ कर रहा हूँ और इसमें से विड्थ तो एक विंडो से विड्थ निकाल के जो भी है इसमें सेट कर रहा हूँ, ठीक है। फिर मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे useEffect hook का यूज़ कर रहा हूँ और यहाँ पे मैंने एक फंक्शन बनाया कि भाई विंडो का जो इवेंट लिसनर होगा जब भी रिसाइज होगा तो उस केस में मुझे क्या करना है, ये फंक्शन को ट्रिगर करना है और यहाँ पे जो भी विड्थ होगा उस समय आपका विंडो का वो जाके ये यूज़ स्टेट हुक में सेव हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद जब भी ये कंपोनेंट अनमाउंट होता है, मतलब कि ये जो कंपोनेंट है जो कि यूज़ इफेक्ट क्लीनअप है जो कि मैं ऐप में यूज़ कर रहा हूँ, जब भी ये स्क्रीन से हटता है तो उस केस में मुझे क्या करना है, ये जो इवेंट लिसनर है उसे मुझे रिमूव करना है। तो अगर मैं इस इवेंट लिसनर को रिमूव नहीं करूँगा तो यहाँ पे दिक्कत आएगा। तो मान लीजिए कि मैं एक ऐसा बटन बनाता हूँ, टॉगल बटन, कि ट्रू फॉल्स पे यहाँ पे मतलब कंपोनेंट आ रहा है फिर कंपोनेंट जा रहा है, ठीक है। तो उस केस में क्या हुआ कि आ, मैं अगर बार बार उस बटन को टॉगल करता जाऊंगा तो यहाँ पे काफ़ी सारे इवेंट्स वहाँ पे मेरे बैकएंड में ब्राउज़र के ऐड होते जाएंगे, जिससे वो जो ब्राउज़र है वो थोड़ा लैग होने लगेगा। तो इस केस में हम लोग क्या करेंगे, जब भी कंपोनेंट हटेगा तो उस केस में हम वापस से जो भी इवेंट हम लोगों ने यहाँ पे क्रिएट किए थे उसे यहाँ पे हम लोग रिमूव कर देंगे। तो इस तरीके से हम लोग क्लीन अप फंक्शन का यूज़ कर सकते हैं। इस तरीके से आप सेट टाइम आउट ये सब केस में भी आप इसका यूज़ कर सकते हो। तो बेसिक सा अंडरस्टैंडिंग था जो कि मैंने आपको यहाँ पे बता दिया। देखो यार, अगर आपको एक पास कुछ टाइम वाइम बचेगा ना तो ये वाला जो सीरीज़ है उसे देख लेना, क्योंकि इस सीरीज़ के अंदर मैं क्या कर रहा हूँ, जो React के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हो गए या फिर इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट हो गया वो सारे कुछ मैं इसमें इंक्लूड कर रहा हूँ। और ये सीरीज़ मैं इतना अच्छा बनाने की कोशिश कर रहा हूँ कि कोई भी ये वीडियो को देख लेगा तो उसके कोई भी इंटरव्यू React निकल जाएंगे, या फिर अगर प्रोजेक्ट में उसे दिक्कत आ रही है तो वो भी सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। तो होप से आप ये प्लेलिस्ट जरूर से चेकआउट करोगे। और चैनल पर नए हो तो भाई चैनल को सब्सक्राइब करो, क्योंकि वेब डेवलपमेंट से रिगार्डिंग काफ़ी सारे कंटेंट इस चैनल पे आते हैं। तो मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।